दलेजेंड लेजेंड का मतलब तो सबको पता ही होंगा मगर आखिर एसे क्या खासियत होती है उन में लेजेंड लोग ऐसे वेक्ति होते है जिनमें प्रबल इच्चा शक्ति होती है ऐसे लोग नीडर और सासी होते है जब कोई वेक्ति ऐसा कोई काम कर जाता है जो आद से पहले इतियास में कभी हुआ नहीं तब दुनिया उससे लेजंड करकर भुगारती है आखिर किसे कहते हैं लेजंड लेजंड शब्द अपने आप में एक महत्वपूर्ण शब्द है इस शब्द काउपयोग हर किसी के लिए नहीं किया जाता है अगर लेजंड बोलकर किसी वेक्ति को संबोधित किया जा रहा है तब आपको समझ लेना चाहिए कि वह इंसान दुनिया के कुछ की निचुने लोगों में से एक है लेजंड शब्द काउपयोग हम उन लोगों के लिए करते है जो पूरी दुनिया में सबसे अलग और अपनी फिल्ड में मारती होते है लेजंड शब्द अधिक्तर उन लोगों के लिए प्रयोग में लाया जाता है जो संभव को संभव कर दिखाने का साहस रखते है लेजंड लोग बड़े अलग टाइप के होते है अगर एक बार इनके मन में किसी काम के प्रती इच्छा प्रकट हो जाती है तो वह तब तक उस काम को करते है जब तक वह पूरा न हो जाए और पूरी दुनिया से हटकर एक मिसाल बनते है जैसे कि डॉक्तर भीमराव अमबेड कर भगवान गौतम बुद्ध बेसिकली अब आप समझ ही चुके होंगे कि लेजंड का मतलब क्या होता है तो आप सवाल यह है कि क्या कोई आम इंसान लेजंड बन सकता है और क्या हम लेजंड बन सकते हैं तो जवाब है हाँ अगर आप भी लेजंड बनना चाते हैं तब आपकी इच्चा शक्ती बहुत ही प्रबल होनी चाहिए आपकी इच्चा शक्ती जितनी ज़्यादा प्रबल होंगी उतने ही बड़े स्केल पर दुनिया के लिए मिसाल बनोगी बस आपको अपने आप से एक ही वादा करना होंगा और वो है यह मैं जिसभी फिल्ड में जाओंगा उस फिल्ड को एक नई उचाईयो पर पहुचा दूंगा अगर आप ऐसा कुछ कर जाते हैं तब दुनिया आपको लेजन्ड की उपाधी दे देंगी और आप में है इच्चा शक्ती तो लेजन्ड बन के दिखाईए और आप लेजन्ड बन सकते हैं यह मैं अच्छे तरह से जानता हूँ